असलाम नेको मेरा नाम है जिशानर अबदेर एमदी है यूट्यूब चैनल आज की थर्ड क्लास में वेब डिजाइनर की यह थर्ड क्लास है अगर आपने पहली क्लास है नहीं देखी तो दिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है तो आपने वहां से प्लेलिस्ट को अक्सेस क इस वीडियो में क्लास करेंगे इक है क्लास आके और स्टेटिक वेब साइट्सट्री फार्वय टैप्शाइटट्राषी अब स्टेटिक वेब आपज कौन अब से आउट्सक होती है जिसका कट्ग्ट Board fix होता है इस तिक वेचिग operating आर मेड़ा फिक्स और and unless the site developer makes changes, nothing will change on the page. यह जिस developer ने वो site बनाई है, तो वो ही उसको change कर सकता है, उसमें कोई editing करनी है, कुछ भी करना है, तो वो ही करेगा. लेकिन वेबसाइट पर अगर कोई user आता है, जैसे हमारे पास एक website है, तो हम उस website पर जाते हैं, और वहाँ पर हम कोई चीज़ चेंज नहीं कर सकते हैं. तो यह होती है static website, इसके मुटलिफ examples हैं, वो examples portfolio website होती है, जहाँ पर कोई भी freelancer या कोई भी worker अपना portfolio upload करता है, लेकिन यो user होता है, वो इसको download कर सकता है, या उसको देख सकता है, लेकिन उसमें changing नहीं कर सकता है, तो यह होती है static website, उसके साथ सब, next example है dynamic websites, dynamic website कौन सी होती है, यह उसके static website के old है, dynamic website होती है, यह structure and content भी post कर सकते हैं, तो वो सारा कुछ हमारे अपने हाथ में होता है, user के हाथ में होता है, website पर editing कर सकते हैं, तो यह website होती है dynamic website, dynamic website की example कौन कौन सी है, कोई भी blog post हो सकती है, facebook हो सकती है, twitter, कोई instagram जे सारी तो अमीद करता हूँ, आपको वीडियो पसंद आई होगी और आपने प्लेइलिस्ट को अक्सेस कर लिया गा और डिस्क्रिप्शन में वाट्साइप ग्रूप का लिंक दिया गया तो आपने वाट्साइप ग्रूप को जाइन कर लेना है, वहाँ पर रात को 9 बजे क्वेस्ट आंसरिंग होती है, और डिटेल में डिस्केशन होती है, तो आपको ज्यादा सीखने को मिलेगा, और डेली वीडियो अपलोड हुआ करेगी और आपने डेली वैप डिजाइनिंग का कॉर्स करना है, आपने डेली क्लास लेनी है, तो मिलते हैं भी नेक्स व